नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल जय हिंद पर। और आज हम बात करेंगे भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय cricket match, one day cricket match की, जो हुआ था आज से लगभग में सैंतालीस साल पहले, तेरह जुलाई उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में भारत बनाम इंग्लैंड ये मैच हुआ था। और ये मैच जो हुआ था ये इंग्लैंड में हुआ था, इंग्लैंड के Cricket ग्राउंड leeds में यह मैच हुआ था। तो आपको हम उस मैच की सारी जानकारी देंगे कि उस मैच में आखिर क्या हुआ था, भारत ने उस मैच को जीता था या भारत उस मैच में हार गया था। तो चलिए हम वीडियो को यहाँ से शुरू करते हैं। तो, तो उस मैच के बारे में बात करते हुए आपको बताते हैं कि उस समय जो इंग्लैंड के कप्तान हुआ करते थे वो माइकल डेनिस थे और जो भारत के कप्तान थे उस समय वो ajit wadekar थे। तो यहाँ पे जो माइकल थे उन्होंने टॉस जीता और भारत को बैटिंग के लिए आमंत्रित किया था। तो भारत ने वहाँ पे पहले बल्लेबाजी की थी। भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए उस समय जो भारत के ओपनर बल्लेबाज थे वो थे sunil gawaskar और सुधीर नायक जी। sunil gawaskar किसी परिचय के मोहताज नहीं है, आप लोग इनको जानते ही होंगे। तो ये दोनों ओपन करने आए थे भारत की पारी को और sunil gawaskar ने उस मैच में 28 रन बनाए थे, सुधीर नायक ने उस मैच में 18 रन बनाए थे और जो भारत के कप्तान थे ajit wadekar उन्होंने उस मैच में सड़सठ यानी 67 रन बनाए थे। उसके बाद गुंडप्पा विश्वनाथ जो सेकेंड डाउन पे आए थे उन्होंने चार रन बनाया था, फारूक इंजीनियर ने बत्तीस बनाए थे, ब्रिजेश पटेल ने 82 बनाए थे, एकनाथ सोलंकर जो कि तेज गेंदबाज थे उन्होंने तीन बनाया था, सैयद आबिद अली ने सत्रह बनाए थे, मदन लाल ने दो रन बनाया था और श्रीनिवास वेंकट राघवन ने एक रन बनाया था, नॉट आउट रहे थे और bishan bedi जो है वो जीरो पे आउट हो गए थे। इस तरह से भारत ने पूरा पचपन ओवर बिना खेले, पचपन ओवर से पहले ही भारत की टीम पूरी तरीके से ऑल आउट हो गई थी और भारत का जो टोटल स्कोर था वो दो सौ पैंसठ रन था। उस समय जो वनडे मैचेस हुआ करता था वो पचपन ओवर का हुआ करता था। अब इंग्लैंड के समक्ष जो स्कोर मिला था इंग्लैंड को चेस करने के लिए वो दो सौ छियासठ रन का मिला था। उससे पहले हम बता दें कि इंग्लैंड की तरफ से क्रिस ओल्ड करके जो एक गेंदबाज थे उन्होंने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की थी और भारत के तीन प्रमुख बल्लेबाज को उन्होंने आउट किया था। अब इंग्लैंड को अगर ये मैच जीतना था तो उसे दो सौ छियासठ रन बनाने थे, लेकिन यहाँ से इंग्लैंड के बल्लेबाज जॉन एड्रिक करके एक बल्लेबाज थे जिन्होंने नब्बे रन की काफ़ी अच्छी पारी खेली, जिसके कारण इंग्लैंड ने भारत को काफ़ी आसानी से इस मैच में हरा दिया था। इंग्लैंड ने छः विकेट पर दो सौ छियासठ रन बना लिए थे और इस तरह से भारत को अपने पहले अंतर्राष्ट्रीय वनडे मुकाबले में चार विकेट से हार का सामना करना पड़ा था। उस सीरीज़ में भारत ने कुल मिला के पाँच मैचेस खेले थे इंग्लैंड के साथ और वो काफ़ी बुरा सफ़र रहा था भारतीयों के लिए, भारतीय टीम के लिए, क्योंकि वो पांचों मैच हार गए थे, जिसमें से तीन टेस्ट मैच था और दो वनडे मैच था। तो इसी के साथ आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। आपको ये जानकारी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं कल आपसे फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।